एक अभिनेता जो जब क्लास दसवीं तक पढ़ चुका था तो उसने अपने जीवन में ना सिनेमा हॉल देखा था, ना ट्रेन का स्लीपर बोगी देखा था। एक अभिनेता जो अपना किस्सा सुनाते हुए कहता है कि हमको डायरेक्टर और कास्टिंग डायरेक्टर ने इतना बार नॉट फिट कह दिया था कि डर लगने लगा था कि बीवी घर का दरवाजा खोलेगी और बोलेगी नॉट फिट। एक अभिनेता जिसको 2017 में न्यूटन फिल्म के लिए स्पेशली मेंशन करके राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिया गया और वही अभिनेता कल दूसरी बार राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार लेने गया तो सीढ़ियों को प्रणाम करते हुए आगे बढ़ा और मीडिया बाइट देते वक्त उस अभिनेता ने यह कहा कि आज बाबूजी होते तो बहुत खुश होते। यह कहानी गोपालगंज के बरौली से निकले उस पंकज त्रिपाठी की है, जिस पंकज त्रिपाठी को कल राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिया गया। लेकिन उनकी कहानी जब आप सुनेंगे तो आपकी आंखें लाल हो जाएंगी, रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आपको समझ में नहीं आएगा कि आप क्या करें। एक अभिनेता जिसने कहा था कि पिताजी डॉक्टर बनाना चाहते थे, डॉक्टर का टर तो नहीं लग पाया लेकिन एक्टर का टर लग गया है। और वही अभिनेता कहता है मैं किसी स्ट्रीट लाइट के नीचे बैठकर नहीं पढ़ा हूं, मेरी बीवी शिक्षक की नौकरी करती थी, वो घर चलाती थी और हम नॉट फिट सुनने के लिए डायरेक्टर के पास, प्रोड्यूसर के पास और कास्टिंग डायरेक्टर के ऑफिस में दर दर भटकते थे। यह कहानी उस पंकज त्रिपाठी की है जो कहते हैं अगर मनोज बाजपेयी बॉलीवुड में नहीं जाते तो हम जैसे लोग कभी बॉलीवुड में जाने का सपना भी नहीं देखते। यह कहानी उस पंकज त्रिपाठी की है जिनके पिताजी की मृत्यु जब हुई उसके कुछ दिनों बाद अनाउंसमेंट हुआ कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के लिए पंकज त्रिपाठी का चयन हुआ है। पंकज त्रिपाठी ढबढबाते हुए गोपालगंज के बरौली के बेलसड़ गांव में बैठे थे और उन्होंने कहा ये अवार्ड तो पिताजी के लिए ही समर्पित करूंगा। कहानी उस एक्टर की जिस एक्टर ने पहले होटल मैनेजमेंट किया, पटना में बतौर कुक नौकरी की, नौकरी से जो पैसे आते थे उसे अपने पैशन में लगाने के लिए थिएटर करते थे। 2004 में बंबई चले गए। बंबई अपनी औरत के साथ, मेहरारू के साथ और जीवन संगिनी, अच्छी भाषा में कह लीजिए तो जीवन संगिनी के साथ चले गए। जीवन संगिनी वहां नौकरी करती थी, पंकज त्रिपाठी काम ढूंढते थे और काम जब नहीं मिलता था तो पंकज त्रिपाठी आकर घर का काम करते थे। पंकज त्रिपाठी बिहार के एक गांव से निकलकर इतना प्रोग्रेसिव हो चुके हैं कि वो कहते हैं कि मेरी बीवी जब मर्द वाला काम करती थी तो हमको घर पर रहकर वो सब काम करने में कोई दिक्कत नहीं होता था। हम लोग मिलजुल कर घर चलाते थे, मेरी बीवी पैसा लाती थी, हम बच्चों को देखते थे, घर का साफ सफाई भी करते थे, कभी कभार खाना भी बनाते थे। और आज उसी पंकज त्रिपाठी की कहानी जब हम आपको यहाँ पर खड़े होकर सुना रहे हैं तो हमको लग रहा है कि शायद सफलता की परिभाषा यही होती है।
पंकज त्रिपाठी एक किस्सा सुनाते हैं, कहते हैं कि एक बार एक्शन डायरेक्टर हमको बहुत सारा गाली दिया, हम वो सोचे मन में कि इसका माथा फोड़कर गांव चले जाते हैं। फिर एक सीनियर एक्टर आया और हमको बोला कि इन सारी गालियों को इकट्ठा करो, अपने काम पर फोकस करो और एक दिन ऐसा काम करो कि ये डायरेक्टर साहब तुम्हारे पास खुद आकर बोले कि क्या सर, आपने तो गजब का काम किया है। पंकज त्रिपाठी अपनी बीती यादों को दोहराते हुए एक इंटरव्यू में कह रहे थे, आठ साल के बाद वही डायरेक्टर जो हमको पांच गाली दिया था दो तीन रीटेक लेने पर मेरे पास आकर बोला कि क्या सर, आपने तो गजब का काम किया है। पंकज त्रिपाठी की सफलता का जो किस्सा है वो आप कहानियों से समझ सकते हैं। गैंग्स ऑफ वासेपुर आ चुकी थी। गैंग्स ऑफ वासेपुर से पंकज त्रिपाठी को पहचान मिलती है, उसमें उन्होंने सुल्तान का किरदार निभाया था और गैंग्स ऑफ वासेपुर के रिलीज के कुछ दिनों के बाद पंकज त्रिपाठी की मां की तबीयत खराब होती है। पंकज त्रिपाठी की मां पटना आती हैं इलाज करवाने के लिए और पंकज त्रिपाठी भी पटना पहुंचते हैं बंबई से। डॉक्टर साहब के पास पंकज और उनकी मां बैठी हुई थी। डॉक्टर साहब मुस्कुरा कर कहते हैं, सुल्तान। पंकज कहते हैं, हाँ सर। डॉक्टर साहब कहते हैं, आप आए हैं तो बताते ना। पंकज त्रिपाठी कहते हैं, कोई बात नहीं सर। और उसके बाद डॉक्टर साहब उनकी मां का पूरा इलाज करते हैं। बकायदा डॉक्टर साहब अपनी कुर्सी से उठकर पंकज त्रिपाठी और उनकी मां को बाहर विदा करने आते हैं। जो फीस पंकज त्रिपाठी ने अपने मां के इलाज के लिए भरी थी, डॉक्टर साहब उसको वापस करते हैं। और उसके बाद पंकज त्रिपाठी जब ये किस्सा अपने पिताजी को सुनाते हैं तो जो पिताजी अब इस दुनिया में नहीं रहे, वो घूम घूम कर ये किस्सा पूरे गांव में सुनाते हैं कि मेरे बेटे को देखकर डॉक्टर साहब ने तो इलाज का पैसा ही वापस कर दिया। पंकज कहते हैं उस दिन लगा था कि हम कुछ किए हैं। और पंकज के ऐसे अनगिनत किस्से जब आप सुनेंगे तो आपको ये राष्ट्रीय फिल्म जो पुरस्कार उनको मिला है ये बौना लगेगा। एक ऐसा आदमी जिसके पिता उसको डॉक्टर बनाना चाहते थे, लेकिन वो जिद करके होटल मैनेजमेंट का कोर्स करता है, पटना के मौर्या होटल में बतौर शेफ नौकरी करता है। और वहीं का एक किस्सा हमको याद आ रहा है जब कपिल शर्मा शो में पंकज त्रिपाठी ने वो किस्सा सुनाया था, बताया था कि कैसे मनोज बाजपेयी होटल मौर्या में रुके हुए थे, मनोज बाजपेयी अपना चप्पल छोड़कर चले गए और उसके बाद पंकज त्रिपाठी विनती करके वो चप्पल अपने पास रखते हैं। मनोज बाजपेयी को वो कहानी लाइव सुना रहे थे। पंकज ये सुनाते सुनाते रोने लगते हैं, कहते हैं कि वो खड़ाऊं के जैसा मेरे लिए था और हम उसको पहनकर एक्टिंग का गुण सीखे हैं। पंकज की कहानी ऐसी है कि 2004 में रन फिल्म में उनकी पहली झलक देखने को मिली थी, लेकिन 2004 से लेकर जब तक गैंग्स ऑफ वासेपुर यानी कि 2012 तक वो नहीं आई, तब तक पंकज को किसी ने रिकॉग्नाइज नहीं किया था। लेकिन गैंग्स ऑफ वासेपुर के आने के बाद पंकज का भाग्य खुलता है और पंकज जो अब 48 साल के हो चुके हैं, भारत के किसी भी सिनेमा हॉल में अगर दिख जाएं तो लोग सीटियां मारते हैं। पंकज कहते हैं कि हम गोबर उठाकर भी एक्टिंग कर सकते हैं, मिठाई वाला बनकर भी आपको हंसा सकते हैं और किसी भी किरदार में फिट होकर आपका मनोरंजन कर सकते हैं। और पंकज का यही कॉन्फिडेंस उनको औरों से महान बनाता है। और पंकज की जब आप स्ट्रगल की पूरी कहानी सुनेंगे तब आपको लगेगा कि स्ट्रगल शायद यही होता है। पंकज त्रिपाठी अपने गांव में लड़की बनते थे। उस वक्त उनके दोस्त उनको मजाक में कहते थे कि तुम तो बॉलीवुड की बड़ी-बड़ी हीरोइनों को टक्कर दे रहे हो। पंकज त्रिपाठी मुस्कुराते थे और जिस पंकज ने क्लास दसवीं तक थिएटर नहीं देखा था, ट्रेन का स्लीपर बोगी नहीं देखा था, आज पंकज त्रिपाठी राष्ट्रपति के सामने खड़े होकर जब राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार ले रहे होंगे तो सोचिए कि उनका छाती कितना चौड़ा हो रहा होगा। और हम गोपालगंज से हैं तो सोचिए हमारा कितना चौड़ा हो गया होगा। बाकी पंकज त्रिपाठी सरीखे उन तमाम अभिनेताओं को बहुत अभिनंदन, बहुत शुक्रिया कि आप लगे रहते हैं। तमाम दिक्कतों के बावजूद आप अपने सपनों को जीना नहीं छोड़ते हैं और आप लोग जब तक हैं तब तक ऐसा होते रहेगा कि कई लोग उस जगह से निकलकर उस जगह तक पहुंचेगा जिसकी कल्पना मात्र लोग नहीं कर सकते हैं। धन्यवाद।